प्रिंस हत्याकांड मामले में सीबीआई ने 4 पुलिस अधिकारियों के खिलाफ पंचकुला की विशेष सीबीआई अदालत में चालान पेश कर दिया है। 80 पेज की चार्जशीट में सबूतों से छेड़छाड़, गवाहों के झूठे बयान दिलवाने और झूठे चार्ज लगाने सहित कई आरोप पुलिस पर लगाए गए हैं। मामले में अगली सुनवाई 15 जनवरी को होगी। उस दिन चारों पुलिस अधिकारियों के खिलाफ सीबीआई कोर्ट संज्ञान लेगी। बताया जा रहा है कि इस मामले में स्कूल प्रबंधन को क्लीन चिट मिल गई है। आपको बता दें कि तत्कालीन सहायक पुलिस आयुक्त बिरम सिंह, सब इंस्पेक्टर शमशेर सिंह, भोंडसी थाने के तत्कालीन प्रभारी नरेंद्र खटाना व EASI Subhash चंद्र के खिलाफ अदालत में चालान पेश किया गया है। बताया जा रहा है कि चारों को सीबीआई ने अपनी ओर से तथ्यों के साथ छेड़छाड़ करने का दोषी माना है। यहां आपको बता दें कि 8 सितंबर 2017 को सोहना रोड स्थित एक नामी विद्यालय के बाथरूम में छात्र प्रिंस की गला रेत कर हत्या कर दी गई थी। ये भी बता दें कि बाल सत्र न्यायालय द्वारा प्रिंस नाम दिया गया है। आरोपित के रूप में विद्यालय का एक छात्र न्यायिक हिरासत में है। सीबीआई से पहले गुरुग्राम पुलिस ने अपने स्तर पर जांच करते हुए स्कूल के एक बस सहायक को आरोपित बना दिया था, लेकिन सीबीआई जांच शुरू होने के कुछ ही दिनों के भीतर यह साफ हो गया था कि आरोपित बस सहायक नहीं बल्कि स्कूल का ही छात्र है। बताया तो यह भी जा रहा है कि प्रिंस की हत्या करने के कुछ ही मिनट बाद न केवल स्कूल का बाथरूम साफ कर दिया गया था बल्कि बस सहायक को गिरफ्तार कर लिया गया था। प्रिंस के माता पिता को भी लग रहा था कि बस सहायक को झूठा फंसाया जा रहा है। प्रिंस के परिजनों की मांग पर ही सरकार ने सीबीआई को जांच सौंपी थी। जब सीबीआई की टीम ने बस सहायक से पूछताछ की तो उसने डरते डरते पूरी सच्चाई उगल दी। फिर छानबीन के दौरान आरोपित को काबू किया गया। आरोपित तभी से न्यायिक हिरासत में है। बताते चले कि रेयान स्कूल के प्रिंस हत्याकांड में तत्कालीन एसीपी सहित 4 पुलिस अधिकारियों के खिलाफ पंचकुला की कोर्ट में चार्जशीट पेश की गई है। भोंडसी के रायन स्कूल में प्रिंस मर्डर केस में सीबीआई की पंचकुला कोर्ट में 4 पुलिस अधिकारियों के खिलाफ सप्लीमेंट्री चार्जशीट पेश की गई। इसमें तत्कालीन एसीपी, थाना प्रभारी और जांच अधिकारी सहित 4 पुलिस अधिकारियों को तथ्यों से छेड़छाड़, गवाहों के जबरन बयान, संदिग्ध पर बेवजह चार्ज लगाने जैसे संगीन आरोप लगाए गए हैं। इस चार्जशीट में यह भी बात सामने आई है कि पुलिस ने जानते हुए भी न केवल कंडक्टर अशोक को इस मामले में अरेस्ट किया बल्कि उस पर सेक्सुअल असोल्ट न होने पर भी यह धारा जोड़ दी गई। इस मामले में कोर्ट 13 जनवरी को गवाहों की सूची और डॉक्यूमेंट्स की सूची पेश कर संज्ञान लेगी। इसी दिन इन पुलिस अधिकारियों पर संज्ञान लिया जाएगा। इस मामले में भोलू अभी न्यायिक हिरासत में है। इस केस से जुड़े सीनियर एडवोकेट सुशील टेकरीवाल ने बताया कि इस केस में चारों पुलिस अधिकारियों पर कई संगीन आरोप लगाए गए हैं। पीड़ित पक्ष के अधिवक्ता सुशील टेकरीवाल ने बताया कि वारदात के बाद बहुत बड़ा खेल किया गया था, एक निर्दोष को फंसाने का प्रयास किया गया था। यदि मामले में स्कूल को क्लीन चिट दे दी गई है या दे दी गई तो रिपोर्ट के खिलाफ अदालत में चुनौती दी जाएगी।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।
जंगम आयुर्वेदा, जिसने बरसों से आपका भरोसा जीता, बना आपकी जिंदगी का हिस्सा। अब जंगम आयुर्वेदा आपके लिए लाए हैं शुद्ध जड़ी बूटियों से बनाए गए खास योग किट, जिनमें शुगर के लिए जंगम डी रस योग किट, जोड़ों के जिद्दी दर्द के लिए जंगम जॉइंट पेन किट, महिलाओं में मासिक धर्म संबंधित समस्याओं के लिए जंगम स्वर्ण कलश नारी योग किट, बवासीर के लिए जंगम पाइलो किट, बेहतर पाचन के लिए जंगम पाचक रस किट, थायराइड के लिए जंगम थायरो किट, जटिल सोराइसिस के लिए जंगम सोरांत किट, पुरुषों की दुर्बलता ठीक करने में सहायक जंगम स्वर्ण कलश योग किट के साथ साथ और भी अद्भुत औषधियां। इन सभी औषधियों के लिए हमारे सभी सम्माननीय वैद्य, डॉक्टर्स और प्रैक्टिशनर्स व मार्केटिंग एजेंसीज संपर्क करें। Jangam Ayurveda, Nilokheri, district Karnal, Haryana. Mobile number 9817098180.